तो संजू सैमसन का जलवा चल ही रहा था। लगातार एक बार बांग्लादेश के खिलाफ शतक आ गया था, फिर अफ्रीका के खिलाफ शतक मार दिया पहले ही मुकाबले में। लेकिन कहते हैं ना, इंडिया के पास एक से एक टैलेंट है। cricket की बात की जाए तो हमारे पास एक से एक युवा निखर के आते हैं। और कहीं ना कहीं ये सब देन कहूंगा तो आईपीएल का, इंडियन प्रीमियर लीग, वो एक ऐसी कड़ी बन गई है ना कि जहां से एक से एक धुरंधर प्लेयर, चाहे बॉलर हो बैट्समैन हो, हमारे पास ऑप्शंस की कमी ही नहीं रहती। और शायद इसी वजह से इंडिया वो मुकाम पा रही है cricket की दुनिया में जो शायद कोई और देश नहीं पा रहा। और ये सब कुछ हो रहा है आईपीएल की वजह से। अब tilak varma का ये तीसरे International मुकाबले में शतक आ जाता है और क्या इंपॉर्टेंट टाइम पे आया, क्योंकि शुरुआत में ही सैमसन आउट हो गए और उसके बाद tilak varma बहुत जल्दी आ गए। लेकिन उसके बाद जिस तरीके से उन्होंने गेम को चलाया, tilak varma आईपीएल की खोज है क्योंकि मुंबई इंडियंस के लिए खेले गए और जब खेला, जब जब मौका मिला, गजब की छाप छोड़ी। सबने बोला कि ये खिलाड़ी के अंदर हर तरीके की बातचीत है यार, मतलब ये तेजी से रन बनाना भी जानता है, ये सिंगल डबल निकालना जानता है, अगर विकेट्स गुच्छे में गिर जाते हैं तो संभालना जानता है। और कई बार ऐसा आया मुंबई इंडियंस के ऐसी परिस्थिति हो गई थी जहां tilak varma ने आके निखारा और निखर के आया, प्रेशर में ये निखरने वाला प्लेयर बन के निकला। युवा टैलेंट है और युवा टैलेंट जब इस तरीके के प्रेशर को झेल के निकलता है, इतने बड़े फ्रेंचाइज में जहां पे कंपटीशन है, भीड़ है, वहां पे अपनी छाप छोड़ के अपनी जगह परमानेंट बना लेता है, तो उसे इंडिया टीम से मौका कैसे नहीं मिलेगा। लेकिन फिर जब इंडिया टीम में मौका मिला tilak varma को, और इस t20 मुकाबले तीसरे गजब की छाप छोड़ी। एक तरफ अभिषेक शर्मा थे जो धुरंधर बल्लेबाजी कर रहे थे, दूसरी तरफ tilak varma ने भी कहा कि हम भी किसी से कम नहीं। लगभग 200 के स्ट्राइक रेट से यह शतक आया जिसमें 56 गेंदों में 107 रन थे, 7 छक्के थे। सिर्फ छक्का मारना ही नहीं जानते, सिंगल डबल स्ट्राइक रोटेट करना जानते हैं, गेम को चलाना जानते हैं, सिचुएशन को पढ़ना जानते हैं। ये खिलाड़ी बहुत ही क्लासी खिलाड़ी नजर आ रहा है और जिस अंदाज में इनके परफॉर्मेंस बढ़ते जा रहे हैं, निखरते जा रहे हैं, मुझे लग रहा है कि आने वाला भविष्य है। और इतनी प्रतिभा के साथ आते हैं कि समझ रहे हो आप, तीसरे नंबर की जगह दे देते हो। विराट कोहली की जगह थी ये, जो अब tilak varma ने खेला और बखूबी निभाया। और कहीं ना कहीं मैं कहूंगा कि इंडिया का भविष्य अगर ऐसा है तो बिल्कुल सुरक्षित है, मजा आने वाला है। और बहुत इंप्रेस किया tilak varma ने, नो डाउट, क्योंकि साउथ अफ्रीका की गेंदबाज को साउथ अफ्रीका ही घर में शतक मारने के बाद भी नॉट आउट जा रहे हैं, मतलब विकेट नहीं गिरा था उनका, नॉट आउट गए थे। एक तरफ से विकेट की पूरी ढेर लग गई, अभिषेक शर्मा को छोड़ दिया जाए तो कोई भी बल्लेबाज साथ नहीं निभा पा रहा था। लेकिन tilak varma ने अपना स्ट्राइक रेट भी कम नहीं होने दिया और ना सिर्फ गेम को चलाया बल्कि अपना शतक भी बनाया और एक बढ़िया टोटल पे इंडिया को पहुंचा दिया, जहां से साउथ अफ्रीका के लिए जीतना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन सा हो गया था। चाहे उनके पास एडन मार्करम हो, क्लासन हो, मिलर हो या जेनसन हो, सब फीके पड़ गए। वन एंड ओनली शो चला tilak varma का और सबने कहा कि बंदे में दम है और हम भी कहते हैं बंदे में दम है।
तो बस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। बाकी tilak varma का जो परफॉर्मेंस था उससे हमें उम्मीद की किरण मिलती है कि भविष्य सुरक्षित है। आप लोगों की क्या राय है, जो भी है कमेंट में बताइएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, बाय।